Mumbai की jogeshwaripolice ने बड़ी कार्रवाई करते हुए वेस्टर्न हाईवे पर यात्रियों से लूटपाट करने वाले बड़े गैंग का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने गैंग के तीन सदस्यों को गिरफ्तार किया है। ताजा मामला अंधेरी और जोगेश्वरी के बीच का है, जहां वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर रिक्शे से जा रहे एक कंपनी के मैनेजर का बैग छीनकर फरार हुए तीन आरोपियों को पुलिस ने धर दबोचा है। पुलिस ने गिरफ्तार आरोपियों के पास से करीब 19 लाख रुपए बरामद किए हैं। वहीं इस मामले में पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक अंधेरी पूर्व के रूपल कंपनी के मैनेजर दिनेश ठक्कर, जिनकी उम्र उनहत्तर साल के आसपास है, वो एक फरवरी को ऑटो रिक्शा से अपने घर ठाकुर विलेज जा रहे थे। जैसे ही वो अंधेरी और जोगेश्वरी के बीच मोगरापाड़ा के पास पहुंचे थे, तभी पहले से घात लगाए बैठे लुटेरों ने उनका रिक्शा रोक लिया और उनकी बैग छीनने लगे। जब ऑटो चालक और मैनेजर ने उनका विरोध किया तो वे चाकू दिखाकर उनको डराने लगे, जिसके बाद मैनेजर की बैग में रखे 22 लाख रुपए लेकर फरार हो गए। अपने साथ हुई लूटपाट की शिकायत दिनेश ने jogeshwaripolice स्टेशन में दर्ज कराई, जिसके बाद लुटेरों को पकड़ने के लिए पुलिस ने कई टीम बनाई। लुटेरे हेलमेट के साथ मास्क भी लगाए थे, जिससे उसकी पहचान ना हो सके। आखिरकार पुलिस की मेहनत रंग लाई और पुलिस ने इस मामले में तीन आरोपी नंद कुमार कांबली उम्र 30 साल, शनि शशिकांत सुर्वे उम्र 28 साल और अभिषेक जायसवाल को गिरफ्तार करके उनके पास से 22 लाख में से 19 लाख रुपए बरामद किया है और आगे की जांच पुलिस कर रही है।
एक फरवरी का दिन रूपल प्लास्टिक्स अंधेरी ईस्ट में एक कंपनी है, उस कंपनी में मैनेजर काम करने वाले दिनेश ठक्कर ऐसा आदमी ऑफिस ख़त्म होने के बाद ऑफिस में दिन भर का जो भी कैश है वो सारे कैश साथ में लेके जा रहा था एक ऑटो रिक्शा में। वेस्टर्न एक्सप्रेस वे पर जाते वक्त जो नॉर्थ नॉर्थ साइड जा रहा था, अंदाज मोगरा रेलवे स्टेशन के पास आने के बाद ऑटो रिक्शा स्लो हुई थी ट्रैफिक की वजह से। अचानक पे एक आदमी जो हेलमेट पहना हुआ आदमी वहाँ पे आके उसका बैग खींच के लेके गए थे और उसको चाकू भी दिखाया था। उस मामले को jogeshwaripolice स्टेशन में दाखिल करने के बाद हम हमारा टेक्निकल और गोपनीय यंत्रणा का इंफॉर्मेशन का आधारित तीन आरोपी को हमने अरेस्ट किया है। जो पहले आरोपी है नंद कुमार कामले, इसी कंपनी में पिछले तीन चार महीने से काम कर रहा है। इसी आदमी ने ऐसा रोज़ पैसा ऑटो रिक्शा में लेके जाते ऑब्जर्व किया है और उनके और दो दोस्त है उसी घर के आसपास में रहने वाले, उनका दोनों दोस्त के साथ उसने शेयर किया है और ये तीनों लोग मिलके ये गुनाह किया है। दूसरा दोस्त का नाम है सनी सुर्वे और तीसरा दोस्त का नाम है अभिषेक जायसवाल। अभी तक 22 लाख जो चोरी किया हुआ पैसा में nineteen lakh seventy thousand rupees हमने रिकवर किया है। और इस तीनों आरोपी में एक आरोपी है जो अभिषेक जायसवाल, उसके ऊपर तीन गुना अलग अलग पुलिस स्टेशन Mumbai में दाखिल है इसके पहले। और बाकी वो जो बचे दो आरोपी के ऊपर अभी तक तो ये कोई पूरा पुरानी गुना दाखिल नहीं है, ये पहले गुना दाखिल है।